दोस्तों आईए जानते हैं कि जुडवा बच्चे क्यों होते हैं? ये सवाल अक्सर हमारे मन में उड़ता है कि आखिर क्यों कुछ महिलाओं को जुडवा या फिर तीन बच्चे एक साथ हो जाते हैं? आज हम इसी सवाल का जवाब देने की कोशिश कर रहे हैं एक से जादा बच्चे एक बार में जन्म देने को मेडिकल टर्म में बोला जाता है मल्टिपल प्रेगनेंसी इसका अर्थ है कि किसी महिला के गर में दो या उससे जादा बच्चे हैं ये बच्चे एक ही एग या अलग-अलग एग से हो सकते हैं ट्विन्स दो परकार के होते हैं एक होता है identical twins यानि एक ही एक से पैदा होने वाले बच्चे identical twins कहलाते हैं ऐसा तब होता है जब एक एग में एक स्पम्प से fertilize होता है और यह fertilize एग दो या दो से जादा हिस्सों में बढ़ जाता है यह काफी rare माना जाता है इन बच्चों का चहरा और नेचर बिलकुल मिलता जुलता होता है। दूसरे होते हैं fraternal twins यानि की अलग-अलग egg से पैदा होने वाले बच्चे। ऐसा तब होता है जब दो या दो से जादा egg अलग-अलग sperm से fertilize होते हैं। अगर महिला के परिवार में fraternal twins है तो इसकी संभावना बढ़ जाती है। अधिकांस twins इसी तरह के होते हैं। ऐसे twins एक जैसे भी दिखते हैं और अलग-अलग भी दिख सकते हैं। आइए जानते हैं कि क्यों होते हैं जुड़वा बच्चे। जुड़वा बच्चे होने के कई कारण होते हैं। पहला कारण है fertility treatment जो महिलाएं IVF का सहारा लेती हैं या fertility दमाएं खाती हैं उनमें twins होने के chance बढ़ जाते हैं। दूसरा कारण है family history दोस्तों अगर महिला के परिवार में पहले से ही twins है तो उनको भी twins होने की संभावना बढ़ जाती हैं। महिला एग producer होती हैं इसलिए उनके परिवार के मा और बहन के जिन्स उनमें transfer होते हैं। तीसरा कारण है lifestyle नौन्वेज या high fat खाने वाली या मोटापे से ग्रस्त महिलाओं में twins बेबी होने के chance जादा होते हैं। High fat diet लेने वाली महिलाओं में hormone change के कारण ऐसा हो सकता है। पांचवा कारण है बच्चों की संख्या जिने पहले twins या ज़्यादा बच्चे हैं उन महिलाओं में multiple pregnancy होने के chance बढ़ जाते हैं। चटा कारण है place दुनिया के दूसरे हिस्सों के मुकाबले वेश्ट अफरिका कंट्रीज में twins होने के मामले ज़्यादा सामने आती हैं। इसके पीछे उन इलाकों के climate और food habit को जिम्मेदार माना जाता है। ट्विन्स के उपर कुछ interesting facts भी हैं। दोस्तो जो के इस परकार है। ट्विन्स पैदा करने वाली महिलाएं समाइन महिलाओं से ज़्यादा जीती हैं। ऐसा यूटा यूनिवसिटी की research में पाया गया है। साढ़े 5 इंच की height से ज़्यादा height वाली महिलाओं में twins होने की ज़्यादा chances होते हैं। dairy products खाने वाली महिलाओं में twins होने की chance 5 गुना ज़्यादा होते हैं। तो दोस्तो ये थे कुछ interesting facts जुड़वा बच्चों के बारे में। इसी तरह और भी healthy और beauty tips के लिए सब्सक्राइब करें।